हेलो एवरीवन, स्वागत है हमारे चैनल Banty for Biology में आपका। आज हम लोग class 10 के लिए आपका चैप्टर है प-, hamara paryavaran, उसी में से आज उठाए हैं कुछ atilaghuuttariya prasna को। किस बुक से है? तो Bharti Bhawan से आपका atilaghuuttariya prasna का व्याख्या है। देखिए, atilaghuuttariya prasna में से पहला प्रश्न है, पर्यावरण किसे कहते हैं? तो पर्यावरण किसे कहते हैं? जीवों के चारों ओर, जहां पर भी जीव रह रहे हैं उसके चारों तरफ मौजूद भौतिक, अजैविक और जैविक पदार्थों से बना हुआ पूरा हिस्सा ही क्या कहलाता है? पर्यावरण कहलाता है। या ऐसे कह सकते हैं कि जीवों के आसपास मौजूद आवरण को ही क्या कहते हैं? पर्यावरण कहते हैं। दूसरा है क्वेश्चन, पारिस्थितिक तंत्र क्या है? तो पारिस्थितिक तंत्र क्या है? वातावरण के जैव और अजैविक घटक के बीच जो आपस में अंतरक्रिया होती है, जिसकी वजह से वो उस वातावरण में अपने आप को रख पाते हैं, इसी को क्या कहा जाता है? पारिस्थितिक तंत्र कहा जाता है। जैसे कि जी-, जीव जंतु है, है ना, तो उन्हें रहने के लिए क्या चाहिए? ऑक्सीजन चाहिए, पौधे को कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, जल चाहिए जीवों को, तो ये सब के बीच जो अंतरक्रिया होती है इसी को पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। <clears throat> प्रश्न संख्या 3 को देखें कि पारिस्थितिक तंत्र के किन्हीं दो जैविक घटक के नाम बताएं। तो जो जीवित है वही घटक क्या कहलाते हैं? जैविक कहलाते हैं। जैसे पन-, पौधे हो गए, जंतु हो गए, मनुष्य और सूक्ष्मजीव जो है वो इनके जैविक घटक है। प्रश्न संख्या 4 को देखें, पारिस्थितिक तंत्र के किन्हीं दो या तीन है अजैविक घटक के नाम लिखे। तो अजैविक जो मृत घटक है, जो इसमें जीवन नहीं है, जैसे मृदा हो गया, मिट्टी, वायु, जल, प्रकाश, तापमान, ये सब जो है अजैविक घटक में आते हैं। अब प्रश्न संख्या 5 को देखें, कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र का कोई उदाहरण दे। कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र का मतलब क्या हुआ? वैसा पारिस्थितिक तंत्र जिसका निर्माण मनुष्य खुद अपनी आवश्यकताओं के अनुसार से कर लेता है, उसे ही क्या कहते हैं? कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। जैसे फसल का मैदान हो गया, तालाब हो गया, हमारा एक्वेरियम हो गया, तो ये सब प्र-, प-, कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण है। प्रश्न संख्या 5 को देखें, मैदानी पारिस्थितिक तंत्र के आहार श्रृंखला को नाम से दर्शाइए। तो मैदान में पाए जाने वाले एक आहार श्रृंखला का वर्णन करना है, जैसे पौधा हो गया, ग्रास ऊपर हो गया, गिरगिट हो गया, बाज हो गया, है ना। तो हर पौधा एक पोषी स्तर, ग्रास ऊपर दूसरा पोषी स्तर, गिरगिट तीसरा, चौथा में बाज हो गया, है ना। अब पौधे यहाँ को क्या हो जाएंगे? पौधे उत्पादक है, ग्रास ऊपर क्या हो गया? प्राथमिक उपभोक्ता, गिरगिट द्वितीयक उपभोक्ता, बाज जो है वह तृतीयक उपभोक्ता हो गया। अब देखें प्रश्न संख्या 7 को, उत्पादक किसे कहते हैं? तो भाई उत्पादक कौन होगा? जो उत्पादन करता है। तो हमारे वातावरण में सबसे महत्वपूर्ण उत्पादक कौन है? या कहिए कि उत्पादक यही एकमात्र है, हरा पौधा, जो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलता है और हम लोग उसका उपयोग करते हैं।
अगला प्रश्न को देखें, आठ नंबर, एक आहार श्रृंखला का प्रथम पोषी स्तर क्या है? कोई भी आहार श्रृंखला शुरू होगी तो पहला पोषी स्तर कौन होगा? हरा पौधा होगा। नौ नंबर क्वेश्चन है, कोई दो जैव अनिम्नीकरणीय अपशिष्ट का नाम लिखे। अजैव निम्नीकरणीय, अनिम्नीकरणीय कौन हुआ? तो वैसे पदार्थ जो प्रकृति में अगर मुक्त हो जाए तो ये जल्दी सड़ते गलते नहीं है, नष्ट नहीं होते, उसे ही अजैव जैव अनिम्नीकरणीय अपशिष्ट कहते हैं। जैसे कीटनाशक हो गया, सीसा है, प्लास्टिक है, ये सब अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ है। अब देखें हमारा आठ नौ नंबर क्वेश्चन हो गया। अब अगले प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं दस नंबर प्रश्न पर। तो दस नंबर में लिख रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा जैव निम्नीकरणीय है? जैव निम्नीकरणीय में क्या हो गया? वैसे पदार्थ जो सूक्ष्मजीवों के एक्शन के द्वारा क्या हो जाए, सड़ गल करके नष्ट हो जाए, उसे ही क्या कहा जाता है? जैव निम्नीकरणीय। तो आप खोजे कागज, डीडीटी, गोबर, प्लास्टिक और सब्जी के छिलके में से कौन निम्नीकरणीय में आएगा? तो कागज हो गया आपका, गोबर हो गया, सब्जी के छिलके हो गए। अगला प्रश्न को देखें, प्रश्न संख्या ग्यारह को, किस कारण से कुछ पदार्थ <coughs> जैव निम्नीकरणीय और कुछ जैव अनिम्नीकरणीय होते हैं? तो जैविक अपघटन के आधार पर ही कोई पदार्थ क्या होंगे? जैव निम्नीकरणीय और अनिम्नीकरणीय होंगे। जैव अपघटन जो सड़गल रहा है उसके आधार पर। अगला है कि ओजोन स्तर का क्या महत्व है। ओजोन जानते हैं कि हमारे समताप मंडल में स्ट्रेटोस्फीयर में 15 से 50 किलोमीटर मोटी एक सतह है जो पृथ्वी पर सूर्य की पराबैंगनी किरणें को आने से रोकता है, है ना। और सूर्य की पराबैंगनी किरणें अगर पृथ्वी पर आती है तो मनुष्य में त्वचा संबंधी बीमारी, कैंसर, <clears throat> मोतियाबिंद, कैटारेक्ट आदि उत्पन्न होता है। और पौधे में क्या होगा? पौधे की पत्तियां और फल जो है असमय क्या हो जाएगी? झड़ जाएगी। अगला क्वेश्चन है प्रश्न संख्या तेरह को देखें, सीएफसी का पूरा नाम बताइए। क्लोरोफ्लोरोकार्बन इसका पूर्ण नाम हुआ। प्रश्न संख्या चौदह को देखें, एक रासायनिक यौगिक का नाम जिससे ओजोन स्तर का अवक्षय होता है। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन या फ्लोरोकार्बन जो है हमारे ओजोन मंडल को नष्ट करने का कार्य करते हैं। प्रश्न संख्या पंद्रह को देखें, पराबैंगनी विकिरण से मनुष्य में कौन सी बीमारी उत्पन्न होती है? तो अभी थोड़ी देर पहले चर्चा हुआ, त्वचा कैंसर हो गया, मोतियाबिंद, इसके अलावा अनेक उत्परिवर्तन उत्पन्न हो जाते हैं। उत्परिवर्तन क्या हुआ? शरीर में एकाएक बदलाव हुआ जो लगातार अगली पीढ़ी में हो सकता है कि स्थानांतरित हो, विकलांग हो जाए, नए गुणों का विकास हो जाए, यही उत्परिवर्तन है। प्रश्न संख्या सोलह को देखें, जीव मंडल की एक स्वपोषित संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई क्या होती है? तो इसका उत्तर है पारिस्थितिक तंत्र, है ना, यही तो एक कार्यात्मक इकाई है।
प्रश्न संख्या सत्रह को देखें, समुद्र किस प्रकार का पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण है? तो समुद्र जो है एक जलीय प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण है। जलीय जलीय है, जल का जल का है, इसलिए प्राकृतिक क्या हम लोगों ने इसे बनाया नहीं है, अपने आप यह निर्मित हुआ है। अब प्रश्न संख्या अठारह को देखें, अपने पोषण के लिए उत्पादकों पर पूर्ण रूपे निर्भर रहने वाले जीवों को क्या कहते हैं? उत्पादकों का मतलब क्या हुआ? हरे पौधे। तो जो हरे पौधे पर पूर्ण रूप से आश्रित होंगे उसे क्या कह सकते हैं? तो सबसे पहले तो आप उसे क्या कहिएगा, क्या कहिएगा? First trophic, second trophic level का जंतु हो गया है ना, यह कह सकते हैं कि प्राथमिक उपभोक्ता हो गया, या संक्षेप में कहें तो उपभोक्ता या परपोषी कहलाएँगे ये। ठीक है, प्रश्न संख्या अठारह पूर्ण हुआ। अब हम लोग अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या उन्नीस को देखें, वैसे जीव जो पौधे और जंतु दोनों को खाते हैं, तो पौधे और जंतु दोनों को खाने वाले जीवों को क्या कहा जाएगा? सर्वाहारी या सर्वभक्षी कहा जाएगा, ओमनीवोरस कहा जाता है। अगला प्रश्न को देखें, बीस जीवाणु और कवक जैसे सूक्ष्म जीव को क्या कह सकते हैं? जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ, ये सब जो है वो हमारे वातावरण के लिए क्या है? अपघटक का काम करते हैं। सड़े गले पदार्थों को क्या करते हैं? तो ये नष्ट करने का काम करते हैं, इस वजह से इन्हें क्या कहा जाता है? अपघटक कहा जाता है। अगला प्रश्न देखें, प्रश्न संख्या इक्कीस को, एक जलीय पारिस्थितिक तंत्र में उत्पादक का कार्य कौन करता है? तो एक जलीय पारिस्थितिक तंत्र में क्या होगा? शैवाल होगा, पादप प्लवक कहते हैं जिसे फाइटोप्लैंक्टन कहते हैं, यही क्या है? तो हमारा पहला उत्पादक है जलीय जी, जल, जल में। ठीक है, अब अगले प्रश्न की ओर चले। प्रश्न संख्या बाईस को देखें, पृथ्वी तक पहुँचने वाली सौर ऊर्जा का कितना भाग उत्पादक ग्रहण कर रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं? तो उत्पादक कौन हो गया? हरा पौधा, यानी कि सूर्य की जो पूरी ऊर्जा आती है सौ परसेंट, उसमें से कितना प्रतिशत जो है हमारा हरा पौधा ग्रहण करता है? तो हमारा हरा पौधा जो है मात्र एक प्रतिशत ग्रहण करता है और प्रकाश संश्लेषण के द्वारा उसे रासायनिक ऊर्जा में बदल देता है। <clears throat> प्रश्न संख्या तेईस को देखें, आहार श्रृंखला के प्रत्येक पोषी स्तर पर कुल ऊर्जा का कितना हिस्सा अगले पोषी स्तर में स्थानांतरित होता है? तो हम लोग लिंडमान के दस प्रतिशत के ऊर्जा स्थानांतरण का नियम पढ़े हैं। इसके अनुसार से अगले पोषी स्तर में दस परसेंट ही ऊर्जा का स्थानांतरण होता है, बाकी नब्बे प्रतिशत जो है श्वसन रेस्पिरेशन लॉस है ना में खत्म हो जाता है, अपने उपापचयी क्रियाओं में उसका उपयोग कर लेते हैं जीव। अगले प्रश्न को देखें, चौबीस नंबर प्रश्न को, <clears throat> जैव अनिम्नीकरणीय पदार्थों की मात्रा को पहले पोषी स्तर से अगले पोषी स्तर में क्रमशः होने वाली वृद्धि को क्या कहते हैं? तो हम जानते हैं कि एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में अगर <clears throat> कोई भी रसायन, डीडीटी, कीटनाशक, पीड़कनाशी अगर ट्रांसफर होता है तो अनिश्चित अनुपात में क्या होता है? बढ़ता है, और इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जैव आवर्धन कहा जाता है। अब हम लोग अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। पच्चीस नंबर प्रश्न संख्या, atilaghuuttariya prasna है। हमारा वीडियो अगर पसंद आए है ना, तो हमारे चैनल को लाइक जरूर करेंगे <clears throat> और वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। हमारे वीडियो को लाइक करना आपका फर्ज बनता है, जिससे हमारा मनोबल बढ़े और हम और अच्छा प्रदर्शन आपके सामने कर पाए। रेडियोधर्मी पदार्थ किस प्रकार के अपशिष्ट होते हैं? तो रेडियोधर्मी पदार्थ में हो गया <clears throat> जैसे प्लूटोनियम हो गया, यूरेनियम है, थोरियम है। इससे रेडियो सक्रिय किरणें अल्फा बीटा गामा निकलती है और ये जो होते हैं जैव अनिम्नीकरणीय पदार्थ है, ये नष्ट नहीं होते हैं। अगले प्रश्न की ओर चले, प्रश्न संख्या 26 की ओर। अगर विभिन्न पोषी स्तर के जीवों की संख्या का अवलोकन किया जाए तो किस प्रकार की आकृति बनती है? जीवों की संख्या के आधार पर हमारा जो आकृति बनती है तो पिरामिड की जैसी रचना बनती है। हम जानते हैं पिरामिड तीन है, संख्या का पिरामिड, बायोमास का पिरामिड, ऊर्जा का पिरामिड। <clears throat> प्रश्न संख्या 27 को देखें, कागज और कपास से निर्मित कपड़े किस प्रकार के अपशिष्ट हैं? तो ये आसानी से सड़ गल जाते हैं, इस वजह से जैव निम्नीकरणीय पदार्थ में ये आएंगे। अब अगले प्रश्न की ओर चले आप, 28 नंबर प्रश्न की ओर। तो 28 नंबर प्रश्न में आपका है क्या है भाई? तो 28 नंबर में है धरती पर स्थित सभी जंतुओं को किस श्रेणी में रखा गया? अब जंतु की बात हो रही है तो जंतु क्या है? हर हालत में उत्पादन उत्पादक पर आश्रित होता है, हरे पौधे पर आश्रित होता है, इस वजह से हम लोग इसे क्या कहते हैं? उपभोक्ता कहते हैं या परपोषी कहते हैं। तिलचट्टा और मनुष्य किस प्रकार का जीव है? तो तिलचट्टा और मनुष्य जो है वह सर्वाहारी या सर्वभक्षी जीव की श्रेणी में आता है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चले, तीस नंबर प्रश्न संख्या पर, आहार श्रृंखला के जाल को क्या, आहार श्रृंखला के जाल को क्या कहते हैं? तो खाद्य जाल या आहार जाल कहा जाता है इसे। अधिकतम ऊर्जा किस स्तर पर संचित होगी? तो सबसे ज्यादा ऊर्जा का जो निर्माण करेगा उसी के पास संचित होगी। तो हमारे हरे पौधे उत्पादक जो है सबसे ज्यादा मात्रा में ऊर्जा को रखते हैं। प्रश्न संख्या बत्तीस को देखें, आहार श्रृंखला में मनुष्य का क्या स्थान है? तो आहार श्रृंखला में यह सबसे उच्चतम श्रेणी को रखता है, टॉप कंज्यूमर है ये। अगला प्रश्न तैतीस प्रश्न संख्या, हमारे खाद्य पदार्थों में हानिकारक रसायन का जमाव किस क्रिया के द्वारा होता है? अभी हम लोग पढ़े थे जैवावर्धन के द्वारा। अगला प्रश्न देखें, प्रश्न संख्या चौंतीस, किस क्षेत्र के ऊपर ओजोन स्तर में कमी को सामान्यतः ओजोन छिद्र की संज्ञा दी जाती है? तो अंटार्कटिका में वैज्ञानिकों ने सबसे पहले ओजोन छिद्र को देखा था। एरोसेल के उपयोग से वायुमंडल और जीव मंडल सम्मिलित रूप से किसका निर्माण करते हैं? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन का निर्माण करते हैं। प्रश्न संख्या 36 को देखें, जलमंडल, स्थल मंडल, वायुमंडल, जीव मंडल को सम्मिलित रूप से किस में सम्मिलित रूप से किसका निर्माण करते हैं ये सभी मिलकर के? तो पर्यावरण या वातावरण का निर्माण करते हैं। <clears throat> अब हम लोग चलेंगे अपने प्रश्न, अगले प्रश्न सैंतीस प्रश्न संख्या पर।
सैंतीस प्रश्न संख्या क्या कह रहा है? तो उपभोक्ता को कितनी श्रेणियों में बांटा गया? तो उपभोक्ता जो है प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, तृतीयक उपभोक्ता बटा हुआ है। प्राथमिक उपभोक्ता कौन हो गया? जो डायरेक्ट हरे पौधे को खाता है। <clears throat> द्वितीयक जो हरे पौधे को खाने वाले जीव है जैसे हिरन है उसको खाएगा। तृतीयक जो मांसाहारी को खा गया वह तृतीयक उपभोक्ता हो गया। प्रश्न संख्या अड़तीस को देखें, वन पारिस्थितिक तंत्र में घास का पोषी स्तर क्या है? तो वन पारिस्थितिक तंत्र में घास कौन सा स्तर पर है? प्रथम पोषी स्तर पर। कोई भी उत्पादक होगा तो प्रथम पोषी स्तर पर होगा। उनचालीस नंबर प्रश्न संख्या को देखें, एक वन पारिस्थितिक तंत्र में चिड़िया का क्या स्थान है? तो चिड़िया द्वितीयक उपभोक्ता की श्रेणी में आता है। चालीसवें प्रश्न पर पहुंचे हम लोग, एक मैदानी पारिस्थितिक तंत्र के आहार श्रृंखला में गिद्ध का स्थान बताना है। तो गिद्ध जो है वो क्या है? शीर्ष, शीर्ष पर है, श्रेष्ठ है, उच्चतम श्रेणी का उपभोक्ता है, चतुर्थ उपभोक्ता कह सकते हैं इसे। इकतालीस नंबर प्रश्न संख्या को देखें, क्या ऊर्जा का हस्तांतरण उपभोक्ता से उत्पादक की ओर हो सकता है? उल्टा कह रहा है। तो हम जानते हैं कि किसी भी आहार श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह हमेशा एक दिशीय होता है या उल्टा नहीं हो सकता है। अब अपने अंतिम atilaghuuttariya prasna पर हम पहुंचे हैं। तो यह है सीएफसी के टूटने से किस गैस की उत्पत्ति होती है जो ओजोन से प्रतिक्रिया करता है? तो वो सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन टूट करके क्लोरीन का अणु बनाता है और क्लोरीन का एक अणु <clears throat> ये हमारे ओजोन के एक लाख अणु को नष्ट करने की क्षमता रखता है। अगर हमारा चैनल पसंद आए, वीडियो पसंद आए, चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि लगातार हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। धन्यवाद।